Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter Everyday. Dear friend, आज से हम बात करेंगे B.Ed में 90% मार्क्स लाने के लिए कम से कम समय में बेहतर से बेहतर तैयारी कैसे कर पाएं। प्रयागराज यूनिवर्सिटी का एग्जाम B.Ed का 6 फरवरी से लगा है, यानी कि 15 दिन बाद। कानपुर का एग्जाम 2 मार्च से लगा है। लखनऊ की डेट शीट नहीं आई है, लेकिन बहुत जल्दी लखनऊ की भी डेट शीट आने वाली है। तो डियर फ्रेंड, आपके पास समय बहुत कम है। आप दूसरा एग्जाम जैसे कि सी टेट हो गया, उसकी भी बहुत सारे स्टूडेंट्स तैयारी कर रहे हैं, तो उस वजह से B.Ed की तैयारी नहीं हो पा रही है। तो इस कम से कम समय में हम क्या करें, कैसे तैयारी करें, क्या स्ट्रेटजी प्लान बनाएं, क्या हमारी रणनीति होनी चाहिए जिसकी वजह से हम B.Ed में अच्छा कर पाएं। प्यारे दोस्तों, B.Ed एक ऐसा एग्जाम है जहां आपको हार्ड वर्क नहीं स्मार्ट वर्क करने की ज़रूरत होती है। जो स्टूडेंट स्मार्ट करके स्मार्ट स्टडी कर लेता है वो बहुत अच्छे मार्क्स गेन करता है। डियर फ्रेंड, अगर आप B.Ed कर रहे हैं तो पहली बात तो ये है कि Smarter EveryDay हमारा ये चैनल आपकी स्टडी के लिए बेस्ट चैनल है। और अगर आपने अभी तक हमारे Paid Notes नहीं लिए हैं तो इस नंबर पर मैसेज करके आप हमारे Paid Notes भी ले सकते हैं जो आपके लिए रामबाण सिद्ध होंगे। अब हम बात करते हैं कि B.Ed में 90% मार्क्स लाने के लिए कम से कम समय में क्या पॉइंट्स अपनाएं जिसकी वजह से हम बेहतर कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, फॉलो ओनली 5 पॉइंट्स, बहुत ज़्यादा बात ना करके सिर्फ 5 पॉइंट पर बात करेंगे। पहला पॉइंट जो मैंने हमेशा हर वीडियो में आपको बताया है कि आपका सब्जेक्ट प्लस आपका सिलेबस क्लियर होना चाहिए। अभी भी बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको अपने सब्जेक्ट्स नहीं पता है, जिनको अपना ऑप्शनल सब्जेक्ट नहीं पता है कि हमारे पास ऑप्शनल सब्जेक्ट क्या है। तो बताओ ऐसे स्टूडेंट्स का क्या हो सकता है? उनको पता ही नहीं है कि हमारे पास वैल्यू एंड पीस एजुकेशन है, जेंडर स्कूल एंड सोसाइटी है, इंक्लूसिव एजुकेशन है, कौन सा पेपर ऑप्शनल में है, या जो हमारे सब्जेक्ट्स हैं पहला पेपर कौन सा है, सेकंड पेपर कौन सा है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि सबसे पहले आप अपने सब्जेक्ट्स क्लियर कीजिए कि मेरे पास जो भी 4 सब्जेक्ट है, 5 सब्जेक्ट हैं, कौन कौन से सब्जेक्ट हैं। जो सब्जेक्ट हमारे पास हैं, जो बुक्स हमने खरीदी हैं, क्या वो हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग हैं, क्या उसमें आउट ऑफ सिलेबस तो, तो नहीं दिया है, या हमारे सिलेबस से कम तो नहीं दिया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। सबसे पहले अपना सब्जेक्ट क्लियर कीजिए और अपना सिलेबस देखिए, अपनी किताब जो किताब है आपके पास उसको देखिए, क्या वो प्रॉपर तरीके से आपकी यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग है भी या नहीं। हालांकि बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये चीज़ पता होगी, लेकिन ये एक कॉमन चीज़ है जो मैंने अब तक आपको बताई। दूसरे पॉइंट की बात करते हैं। आपको पता है कि आपका एग्ज़ाम अब वेरी शॉर्ट में होगा, आपका एग्जाम अब शॉर्ट में होगा और लॉन्ग में होगा। 3 सेक्शन में आपका पेपर होगा। वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस रहेंगे, शॉर्ट क्वेश्चंस रहेंगे, लॉन्ग क्वेश्चंस रहेंगे। डियर फ्रेंड, वेरी शॉर्ट जो क्वेश्चंस रहते हैं ये एमसीक्यूज से भी खतरनाक रहते हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से भी खतरनाक रहते हैं। क्यों? क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो रहते हैं, जो एमसीक्यूज रहते हैं, उसमें हम तुक्का मार करके काम चला सकते हैं और क्वेश्चन हमारा सही भी हो जाता है कई बार। लेकिन ये जो वेरी शॉर्ट हैं ये खतरनाक होते हैं। खतरनाक क्यों होते हैं? क्योंकि यहाँ आपको तीन नंबर का क्वेश्चन लिखने को मिल रहा है, तीन नंबर में सात से आठ लाइन आपको लिखनी है और उसमें भी अगर आपने सटीक बात नहीं लिखी, प्रॉपर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन नहीं लिखा, तो आपका क्वेश्चन काट दिया जाएगा या आपको आधा एक नंबर दे दिया जाएगा। तो इस चीज से आपको बचना है। वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस पर बहुत फोकस करना है। वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस को अच्छे से ये मान के चलिए रट करके ही जाना है, तभी आपको वहां पे तीन में से जब आप बहुत अच्छा लिखेंगे तो दो नंबर, और जब आप बेस्ट लिखेंगे राइटिंग अच्छी होगी और क्वेश्चन आपका according to point to point question के अकॉर्डिंग रहेगा तो फिर आपको यहाँ पे ढाई नंबर मिल जाएंगे, तीन तो कभी नहीं मिलेंगे। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, वेरी शॉर्ट बहुत अच्छे से पढ़ना होगा। डियर फ्रेंड, मैंने पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है, क्लासेस भी कंटिन्यू हैं, अगर आप हमारे सारे वीडियोज देखते हैं तो डेफिनेटली बहुत अच्छा कर पाएंगे। तो अब उसके बाद जैसे वेरी शॉर्ट तो मैंने बता दिया कि आप इसमें एक्स्ट्रा नहीं लिख सकते, बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट लिखना पड़ेगा, तभी आपको दो नंबर या ढाई नंबर मिल पाएंगे। रही बात शॉर्ट की, शॉर्ट क्वेश्चन जैसे कि आपका ढाई से दो से ढाई पेज जाएगा। अब दो से ढाई पेज में भी आप खिचड़ी नहीं पका सकते, अपनी भाषा अपने अकॉर्डिंग उसमें बहुत ज़्यादा नहीं डाल सकते, पॉइंट टू पॉइंट उसमें भी आपको लिखना है, थोड़ा बहुत चल जाएगा। तो इसके लिए शॉर्ट भी अच्छे से आपको पढ़ना होगा। हाँ, ये है लॉन्ग क्वेश्चन जो एग्जामिनर होता है वो बहुत ज़्यादा लॉन्ग को नहीं देखता है, ठीक है, हेडिंग्स मेन देखता है, प्लस आपने जो डेफिनेशन वगैरह लिखी है या जो कोट्स वगैरह डाले हैं उनको देखता है, या जो आपने ब्लैक पेन से दो चार लाइनें लिखी हैं उसको देखता है। तो कुल मिलाकर के यहाँ पे करना क्या है आपको, वेरी शॉर्ट, शॉर्ट और लॉन्ग को एक साथ तैयार करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें फोकस ऑन लॉन्ग क्वेश्चंस। जो भी आप किताब पढ़ रहे हैं, जो भी आपके पास इजी नोट्स है, जो कुछ भी पढ़ रहे हैं, फोकस ऑन लॉन्ग क्वेश्चन। क्यों sir focus on long question क्यों करें, ये तीसरा पॉइंट है आपका। फोकस ऑन लॉन्ग क्वेश्चन का मतलब ये हो गया कि लॉन्ग क्वेश्चन के अंतर्गत क्या होता है। जैसे लॉन्ग क्वेश्चन आपसे पूछेगा शिक्षा का, शिक्षा की अवधारणा लिखिए तथा इसके उद्देश्य एवं महत्व पर प्रकाश डालिए। तो इसमें आपकी शिक्षा की अवधारणा यानी कि शिक्षा का अर्थ भी क्लियर हो गया, परिभाषा भी क्लियर हो गई, आपने इसका उद्देश्य भी पढ़ लिया, आपने इसकी विशेषताएं भी पढ़ ली। तो एक ही क्वेश्चन में आपने सारी चीजें क्लियर कर ली। क्योंकि जहां तक मुझे पता है अभी आपके पास जो मॉडल पेपर है या जो भी कुछ कंटेंट है उसमें वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस नहीं दिए हैं, ठीक, अगर दिए हैं तो अच्छी बात है, नहीं दिए हैं तो आपको पढ़ना पड़ेगा। लॉन्ग क्वेश्चंस को जब आप पढ़ते हैं तो उसमें आपके वेरी शॉर्ट, शॉर्ट सब साथ में ही तैयार होता चला जाता है, है ना। तो अब जो शॉर्ट, वेरी शॉर्ट क्वेश्चन रहेगा उसमें तो पाँच छह लाइन में आपको आंसर देना है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, फोकस ऑन लॉन्ग क्वेश्चंस। जो भी लॉन्ग क्वेश्चंस आप पढ़ रहे हैं, जो भी कंटेंट पढ़ रहे हैं, उसको बहुत अच्छे से पढ़िए। जैसे मैंने आदर्शवाद पढ़ाया, मान लीजिए उसमें सिर्फ और सिर्फ उसका जो है दार्शनिक आधार पूछ ले तो दार्शनिक आधार में आपको क्या करना पड़ेगा, केवल ज्ञान मीमांसा, तत्व मीमांसा, मूल मीमांसा, यही लिखना पड़ेगा शॉर्ट क्वेश्चन में 8 नंबर में, तो आपको उतना ही लिखना है। जब आप पूरा आदर्शवाद पढ़ के जाएंगे, पूरा प्रयोजनवाद, पूरा प्रकृतिवाद, तो उसमें सारी चीजें मैंने क्लियर कराई हैं। तो इस तरीके से जब आप लॉन्ग क्वेश्चन पे फोकस करेंगे तो वेरी शॉर्ट शॉर्ट अपने आप तैयार होते चले जाएंगे। मान लीजिए आप सिर्फ और सिर्फ वेरी शॉर्ट पर फोकस करते हैं कि यार वेरी शॉर्ट तो 9 क्वेश्चंस आएंगे, तो फिर उसमें आप लॉन्ग नहीं लिख सकते डियर फ्रेंड, वेरी शॉर्ट से लॉन्ग नहीं लिख पाएंगे। लॉन्ग अगर आपने तैयार की है तो वेरी शॉर्ट उससे निकल करके आ जाएगा। इस तरीके से आपको इस पॉइंट पर फोकस करना है। चौथा पॉइंट हमारा कहता है ऑनलाइन स्टडी। ऑनलाइन स्टडी का मतलब ये है कि बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स रहते हैं जो आपको अपनी किताब से समझ नहीं आते, आपको अपने मॉडल पेपर से समझ नहीं आते, तो उसके बाद आपके पास एक ही ऑप्शन बचता है कि आप सीधे यूट्यूब पर आ जाइए। यूट्यूब पर मैंने सारे मोस्टली टॉपिक्स कराए हुए हैं, पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप वहां से सारे टॉपिक्स को समझ सकते हैं। या जैसे कोई भी टॉपिक्स नहीं समझ में आ रहा है तो उसको यूट्यूब पर डालिए, एक ही टॉपिक्स को बताने के लिए आपको 50 टीचर मिल जाएंगे, तो वो टॉपिक आपको हमेशा के लिए क्लियर हो जाएगा, कंफर्म हो जाएगा, जिसको आप कभी नहीं भूलेंगे। पांचवा पॉइंट हमारा कहता है राइटिंग क्वालिटी एंड क्वांटिटी। आपको 2 घंटे का एग्जाम देना है। 2 घंटे में मैंने आपको बताया था कि आपको 28 पेज लिखने हैं, किस क्वेश्चन को कितने पेज देने हैं, कितने मिनट देने हैं, उस पर मैंने 2 वीडियो बना दिए हैं। 28 पेज आपको 2 घंटे में लिखने हैं। उसके लिए आपको राइटिंग क्वालिटी पर फोकस करना पड़ेगा, प्लस क्वांटिटी पर फोकस करना पड़ेगा। क्वांटिटी का मतलब होता है मात्रा, यानी कि आप ज़्यादा से ज़्यादा जब आप लिख पाएंगे तभी आपको बेहतर नंबर भी मिल पाएंगे। तो उसके लिए राइटिंग क्वालिटी को बहुत अच्छी बनाइए, पर डे प्रैक्टिस कीजिए ताकि आप अच्छी राइटिंग में कॉपी लिख पाएँ और एग्जामिनर पर उसका अच्छा इंप्रेशन पड़ता है। जब आपकी राइटिंग बहुत अच्छी होती है तो वो ज़्यादा कंटेंट नहीं देखता है और आपको अच्छे मार्क्स मिलते हैं। प्यारे दोस्तों, आज का लास्ट पॉइंट है 6th number, daily 2 hours study. आपको डेली 2 घंटे पढ़ना ही पड़ेगा जो है B.Ed को। अगर आप चाहते हैं कि आप 90% मार्क्स लेकर के आएँ, ये मत सोचना ना B.Ed में 90% नहीं आते हैं, बहुत सारे बच्चे हैं जो 95% लेकर के आए हैं, हमारे ही बच्चे लेकर के आए हैं। तो आप अगर डेली 2 घंटे भी पढ़ाई करते हैं B.Ed को लेकर के तो डेफिनेटली आप 90% से ऊपर मार्क्स ला सकते हैं। B.Ed is very interesting and very बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है, बहुत ही इजी सब्जेक्ट, बहुत ही इजी आपका कोर्स है, बहुत मज़ा आता है इसको स्टडी करने में। तो आप डेली 2 घंटे पढ़िएगा। और ये जो मैंने पॉइंट आपको बताए, I hope कि आपको बहुत पसंद आए होंगे। आज मैंने आपको 6 पॉइंट बताए। पहली बात हमने की सब्जेक्ट्स और सिलेबस को लेकर के, दूसरी बात हमने की वेरी शॉर्ट और शॉर्ट लॉन्ग क्वेश्चन को लेकर के कि किसको कैसे क्या कहाँ से पढ़ें। फिर मैंने बताया फोकस ऑन लॉन्ग क्वेश्चंस, क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चन को पढ़ेंगे तो हमारे वेरी शॉर्ट शॉर्ट अपने आप तैयार होते चले जाएंगे। फिर मैंने बताया आपको जो टॉपिक आपको समझ नहीं आता आप ऑनलाइन स्टडी का हेल्प लीजिए, Smarter EveryDay की हेल्प लीजिए, सारे वीडियो सारी प्लेलिस्ट बनी हुई है।
फिर मैंने बताया राइटिंग क्वालिटी और क्वालिटी पर फोकस कीजिएगा। फिर मैंने बताया कि आपको डेली दो घंटे स्टडी करनी ही पड़ेगी, तभी आप बेहतर कर सकते हैं। और अगर आप कानपुर यूनिवर्सिटी से B.Ed कर रहे हैं, चाहे आपका फर्स्ट सेमेस्टर हो, थर्ड सेमेस्टर हो, लखनऊ से कर रहे हैं, तो फिर आप इस नंबर पर मैसेज करके हमारे Paid Notes ले सकते हैं। उसके लिए आपको फीस पे करनी होती है और हमारे नोट्स लेकर के, हमारे वीडियोज़ देख करके बच्चे नाइन्टी फाइव परसेंट मार्क्स लेकर के आए हैं, आप भी ला सकते हैं। डियर फ्रेंड, जानकारी कैसे रही कॉमेंट करके जरूर बताइए। Thank you so much, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरह जो भी हमारे अच्छे पॉइंट्स रहेंगे, जो आपकी वीडियो जो आपको B.Ed में हेल्प करेंगे, मैं ऐसे पॉइंट्स आपके लिए लेकर आता रहूंगा। Thank you so much.